आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी है बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, सुनकर आपको बहुत अच्छा लगेगा। उसके अलावा इस स्टोरी के अंदर आपको कई सारे नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका Grammar का पार्ट है हम बिल्कुल बारीकी से बिल्कुल डिटेल में उसको कवर करेंगे। तो एक एक स्ट्रक्चर को आप बहुत आसानी से सीख पाएंगे और साथ में समझ भी पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है the honest wood cutter. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो वर्ड है ऑनेस्ट, ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है ईमानदार, और जो इसमें एच है वो साइलेंट है, इस वजह से हमें एच को प्रोनाउंस नहीं करना होता है, तो इसको पढ़ते हैं ऑनेस्ट। तो क्या मतलब हुआ the honest wood cutter, और वुड कटर मतलब लकड़ी काटने वाला या लकड़हारा। तो क्या मतलब हुआ the honest wood cutter मतलब कि ईमानदार लकड़ी काटने वाला, ईमानदार लकड़हारा। तो दोस्तों ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है, और अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें, और जैसा मैंने आपको बताया इस स्टोरी में आपको कई सारे नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप उन्हें नोट भी करें, और यदि आपको कोई नया स्ट्रक्चर सीखने को मिले तो आप उसे भी नोट करें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। Once a poor wood cutter was cutting trees on the side of a deep pond for selling their wood in the market. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस का वाक्य है। पास्ट कॉन्टिन्यूअस में जब हम कोई भी वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर वॉज या वर का प्रयोग करना होता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और उसके साथ में हमें वर्ब की फोर्थ फॉर्म का प्रयोग करना होता है। तो इस तरह का जो वाक्य होता है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस का वाक्य कहलाता है। तो क्या मतलब हुआ? वंस एक बार, a poor wood cutter, poor एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है गरीब, मतलब एक बार एक गरीब लकड़हारा, वुड कटर मतलब लकड़हारा, वॉज कटिंग काट रहा था, ट्रीज पेड़ों को काट रहा था, on the side of a deep pond. Pond का मतलब तालाब, डीप पॉन्ड मतलब गहरा तालाब। तो क्या मतलब हुआ? On the side of a deep pond मतलब गहरे तालाब के एक तरफ, या कह सकते हैं गहरे तालाब के किनारे पर। फॉर सेलिंग, सेलिंग का मतलब होता है बेचना, फॉर सेलिंग मतलब बेचने के लिए, there would उनकी लकड़ियों को, इन the market बाजार में। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? एक बार एक गरीब लकड़हारा पेड़ों को काट रहा था on the side of a deep pond मतलब कि एक गहरे तालाब के किनारे पर, for selling their wood in the market, उनकी for selling their wood in the market मतलब उनकी लकड़ियों को मार्केट में, बाजार में बेचने के लिए।
फ्रॉम द मनी मतलब फ्रॉम द मनी मतलब पैसों से ही वुड गेट मतलब वह प्राप्त करता। He had to buy food for his family मतलब he had to buy food for his family मतलब जो भी खाना उसे खरीदना था अपने परिवार के लिए। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि from the money he would get मतलब उन पैसों से जो उसे प्राप्त होंगे he had to buy food for his family मतलब उसे अपने परिवार के लिए खाना खरीदना था। चलिए आगे देखिए। सडनली सडनली एक एडवर्ब है जिसका मतलब होता है अचानक अचानक सडनली हिज फीट स्लिप्ड और दोस्तों ये जो फीट है, ये फुट का प्लूरल नाउन है, जिसका मतलब होता है पैर, और अगर वो सिंगुलर होता है तो फुट लगाते हैं, और ये प्लूरल है तो इसका हो गया फीट। तो क्या मतलब हुआ? सडनली मतलब कि अचानक। हिज फीट उसके जो पैर थे स्लिप्ड वो फिसल गए। एंड his x x का मतलब था कुल्हाड़ी, और जो उसकी कुल्हाड़ी थी fell into the deep pond और दोस्तों ये जो हमारा वर्ड है फेल ये फॉल की सेकंड फॉर्म है फॉल मतलब गिरना, और ये सेकंड फॉर्म है, और ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। जब हम पास्ट इंडेफिनिट में कोई भी अफर्मेटिव का वाक्य बनाते हैं तो वहाँ वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? एंड his x और जो उसकी कुल्हाड़ी थी fell into the deep pond वो गहरे तालाब में गिर गई। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि अचानक उसके पैर फिसल गए और उसकी कुल्हाड़ी वो गहरे तालाब में गिर गई। चलिए आगे देखिए। How will I feed my family now क्या मतलब हुआ? दोस्तों, ये जो हमारा वाक्य है, ये फ्यूचर इंडेफिनिट का वाक्य है। जब आप फ्यूचर इंडेफिनिट में कोई भी इंटरोगेटिव का वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर आपको विल का प्रयोग करना होता है। सबसे पहले विल का प्रयोग करना होता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, और सब्जेक्ट के बाद आपको वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना होता है। और आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं F double E D feed feed का मतलब होता है खिलाना। और दोस्तों ये जो है फ्यूचर इंडेफिनिट का इंटरोगेटिव वाक्य है, उसके अलावा इस वाक्य के अंदर एक इंटरोगेटिव वर्ड का भी इस्तेमाल किया गया है। और वो इंटरोगेटिव वर्ड है हाउ हाउ का मतलब होता है कैसे। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? How will I feed my family now अब मैं अपने परिवार को कैसे खिलाऊँगा? और ये क्वेश्चन है, आगे देखिए। The wood cutter cried और वो जो वुड कटर था मतलब जो लकड़हारा था क्राइड वो रोया। जस्ट then just then का मतलब होता है तभी। A friendly water spirit appeared और अपीयर और ये वर अपीयर की सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब होता है प्रकट होना। तो क्या मतलब हुआ? और दोस्तों ये जो वर्ड है फ्रेंडली इसका मतलब होता है दोस्त, दोस्ताना, एक मित्र की तरह, दोस्ताना आ, मतलब जस्ट then तभी। A friendly water spirit water spirit का मतलब होता है जल परी या फिर जल देवी। मतलब कि तभी एक जो फ्रेंडली मतलब एक दोस्ताना जो एक जल परी थी या जल देवी थी अपीयर्ड वो प्रकट हुई बिफोर हिम बिफोर का मतलब होता है सामने बिफोर हिम मतलब उसके सामने।
With a silver axe, with a silver axe मतलब एक चांदी की कुल्हाड़ी के साथ, एंड आस्क्ड और पूछा, इज दिस योर्स। दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है ये सिंपल प्रेजेंट का वाक्य है। सिंपल प्रेजेंट का मतलब होता है जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाएं जो, अ, जो कि प्रेजेंट से हो और वहाँ पर किसी भी तरह की वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है, वहाँ सिर्फ इज एम आर का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में, उसके साथ कोई भी नाउन या एडजेक्टिव को लेकर वाक्य बनाया जाता है। तो जो इस तरह का वाक्य होता है वो सिंपल प्रेजेंट का वाक्य कहलाता है और वहाँ सिर्फ तीन हेल्पिंग वर्ब होती हैं, इज एम आर। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, और ये क्वेश्चन है तो इसलिए यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग आगे किया गया है। इज दिस योर्स क्या मतलब हुआ, क्या ये आपकी है। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि तभी एक जो दोस्ताना एक जल परी थी, जल देवी थी, वो प्रकट हुई उसके सामने विद अ सिल्वर एक्स मतलब एक चांदी की कुल्हाड़ी के साथ, एंड आस्क्ड और उसने पूछा, इज दिस योर्स, क्या ये आपकी है। चलिए दोस्तों आगे देखिए। और दोस्तों यहाँ पर आप इस चित्र को भी देख सकते हैं कि ये जो व्यक्ति है जो लकड़हारा है वो परेशान है क्योंकि उसकी जो कुल्हाड़ी है वो पानी में गिर गई है, जिसकी वजह से वो परेशान है। चलिए आगे देखिए। नो नहीं, the honest wood cutter said मतलब कि नहीं, जो ऑनेस्ट ये जो ईमानदार वुड कटर कटर था, लकड़हारा था, सैड उसने कहा। The spirit disappeared into the pond and returned with a golden axe. क्या मतलब हुआ दोस्तों, डिसअपियर का मतलब होता है गायब हो जाना, और ये सेकंड फॉर्म है डिसअपियर की, सेकंड फॉर्म है डिसअपियर्ड। क्या मतलब हुआ इस लाइन का, द स्पिरिट वो जो देवी थी, वो जो जलपरी थी, डिसअपियर्ड वो गायब हो गई, इनटू द पॉन्ड मतलब कि तालाब के अंदर वो गायब हो गई, and returned with a golden axe और वो लौटी, रिटर्न मतलब लौटी, और वो वापस आई, वापस लौटी विद अ गोल्डन एक्स मतलब एक, एक सोने की कुल्हाड़ी के साथ। इज दिस योर्स, क्या ये आपकी है, she asked उसने पूछा। चलिए आगे देखिए। नो नहीं, said the wood cutter once again. क्या मतलब है said the wood cutter once again मतलब लकड़हारे ने कहा नहीं, वंस अगेन फिर एक बार, वंस मतलब एक बार और अगेन मतलब दोबारा, मतलब फिर एक बार उसने कहा कि नहीं। चलिए आगे देखिए। The spirit again disappeared into the pond. क्या मतलब हुआ, ये जो स्पिरिट थी, जलदेवी थी, again disappeared into the pond, वो दोबारा से गायब हो गई, इनटू द पॉन्ड तालाब के अंदर, and returned with his plain wooden axe और फिर वो वापस लौटी विद his plane. Plane का मतलब होता है सादा, जो उसकी जो सादा लकड़ी की कुल्हाड़ी थी उसको लेकर, उसको लेकर वो उसके साथ वो वापस लौटी। चलिए आगे देखिए आगे क्या होता है। That one is mine, that one is mine मतलब कि ये, वो ये वाली मेरी है। Said the wood cutter happily. और दोस्तों ये जो वर्ड है हैप्पीली ये एक एडवर्ब है जिसका मतलब होता है खुशी से। तो क्या मतलब हुआ, said the wood cutter happily, मतलब उसने क्या कहा, that that one is mine, ये मेरी है, वो मतलब कि ये वाली मेरी है। Said the wood cutter happily, लकड़हारे ने खुशी से कहा।
चलिए आगे देखिए, you have been so honest. और दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है you have been, ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य है। और जब भी हम प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य बनाते हैं तो वहाँ पर हैज़ या हैव का प्रयोग किया जाता है, और यदि वहाँ पर कोई वर्ब ना हो और एडजेक्टिव का प्रयोग किया जाए तो उसमें हमें बीन का प्रयोग करना होता है, क्योंकि यहाँ पर ये एडजेक्टिव है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, you have been so honest, मतलब आप बहुत ज़्यादा ईमानदार रहे हो। सेड the spirit, जल देवी ने कहा। एंड मतलब और, एज ए रिवॉर्ड, रिवॉर्ड का मतलब है पुरस्कार, और पुरस्कार के रूप में या कह सकते हैं इनाम के रूप में, I shall let you take the gold and silver axes too. उसने क्या कहा? और दोस्तों लेट का प्रयोग किया जाता है जब हम किसी भी वाक्य में ये मतलब शो करना चाहते हैं कि किसी भी क्रिया को होने दिया जाता है तो वहाँ पर लेट का प्रयोग किया जाता है। तो क्या, तो जो देवी थी उसने क्या कहा, एंड एज ए रिवॉर्ड मतलब कि इनाम के तौर पर I shall let you take the gold and silver axes too, मतलब कि इनाम के तौर पर मैं आपको सोने की और ये जो चांदी की जो कुल्हाड़ियाँ हैं वो भी मैं आपको लेने देती हूँ। चलिए आगे देखिए। और दोस्तों यहाँ पर आप इस चित्र को देख सकते हैं कि ये जो लकड़हारा है वो उस चीज़ के लिए मना कर रहा है कि जब वो जलपरी एक सोने की कुल्हाड़ी के साथ आई तो वो उसकी, उसको मना कर रहा है कि मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। चलिए आगे देखिए आगे क्या होता है। On the way home, on the way home मतलब कि घर जाने के रास्ते पर, the wood cutter met a rich merchant. क्या मतलब हुआ दोस्तों, ये जो हमारा वाक्य है ये भी पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है और ये मीट की सेकंड फॉर्म है मैट। और आपको ये चीज़ याद रखनी कि जब भी आप पास्ट इंडेफिनिट में कोई भी अफर्मेटिव का वाक्य बनाते हैं तो वहाँ सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है, उसके अलावा वहाँ पर कभी भी किसी भी तरह की हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ, ऑन the way home मतलब कि घर जाने के रास्ते पर the wood cutter met a rich merchant, merchant मतलब व्यापारी, लकड़हारा एक अमीर व्यापारी से मिला। When the merchant heard the wood cutter's tale, क्या मतलब हुआ दोस्तों, ये हियर की सेकंड फॉर्म है हर्ड, इसका मतलब होता है सुनना। और यहाँ वुड कटर के बाद एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया है। एपेस्ट्रोफी एस का मतलब होता है का के की। जब आप किसी के साथ कुछ जोड़ना चाहते हैं तो एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया जाता है। और टेल का मतलब होता है कहानी। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ, when the merchant heard the wood cutter's tale, मतलब कि जब व्यापारी ने लकड़हारे की कहानी को सुना, ही ran to the pond, और ये रन की सेकंड फॉर्म में ran, he ran to the pond मतलब वह तालाब की तरफ भागा, and dropped his wooden axe in it, और ड्रॉप का मतलब होता है गिरा देना, छोड़ देना, dropped his wooden axe in it, और उसने अपनी जो उसकी लकड़ी की जो कुल्हाड़ी थी उसने उसको ड्रॉप कर दिया, उसने उसको गिरा दिया उसके अंदर। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि वह तालाब की तरफ दौड़ा और उसने अपनी जो लकड़ी की कुल्हाड़ी थी उसको उसने उसके अंदर गिरा दिया, मतलब उस तालाब में गिरा दिया। चलिए आगे देखिए आगे क्या होता है।
How will I feed my family now he cried क्या मतलब हुआ? और दोस्तों ये भी हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट का ही इंटरोगेटिव वाक्य है, जहाँ पर इंट्रोगेटिव वर्ड का यूज करके वाक्य को बनाया गया है। तो क्या मतलब हुआ? How will I feed my family now, मतलब अब मैं अपने परिवार को कैसे खिलाऊंगा। ही क्राइड, वह चिल्लाया। क्राई का मतलब है रोना या चिल्लाना, मतलब कि वह रोया या कह सकते हैं वह चिल्लाया। The spirit appeared with a silver axe. क्या मतलब हुआ? The spirit appeared, appear का मतलब प्रकट होना। ये जो स्पिरिट थी, uh, ये मतलब ये जो देवी थी या कह सकते हैं जो जलपरी थी, वो, uh, वो प्रकट हुई विद अ सिल्वर एक्स, एक चांदी की कुल्हाड़ी के साथ या चांदी की कुल्हाड़ी को लेकर वो एक प्रकट हुई। That one is mine, उसने क्या बोला? और दोस्तों माइन का मतलब है मेरी। That one is mine मतलब कि वो वाली या कह सकते हैं ये वाली मेरी है। The merchant said quickly, और क्विकली एक एडवर्ब है जिसका मतलब होता है जल्दी से। The merchant said quickly, व्यापारी ने जल्दी से कहा। क्या कहा उसने कि that one is mine, ये ये वाली मेरी है। चलिए आगे देखिए। You know it is not said the spirit. क्या मतलब हुआ? You know, आप जानते हो, it is not, ये नहीं है। सेड the spirit, उस जलपरी ने कहा। And disappeared into the pond, और डिसअपियर का मतलब है गायब होना। एंड डिसअपियर्ड, और वो गायब हो गई, इनटू the pond, तालाब के अंदर। चलिए आगे देखिए। The merchant waited for the spirit to return. क्या मतलब हुआ? और दोस्तों ये वेट की सेकंड फॉर्म है वेटेड। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? The merchant waited for the spirit to return, मतलब कि व्यापारी ने उस जलपरी के लौटने का इंतजार किया, बट मतलब लेकिन, she did not, लेकिन वो नहीं आई। He could not get back even his wooden axe. तो क्या मतलब हुआ? और दोस्तों could not का प्रयोग जब किया जाता है जब हम पास्ट के अंदर किसी भी तरह की पॉसिबिलिटी को दर्शाना चाहते हैं तो वहां पर कुड का प्रयोग किया जाता है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? He could not get back even his wooden axe, मतलब वह उसे अपनी जो लकड़ी की कुल्हाड़ी थी वो भी वापस प्राप्त नहीं हुई, वो वो भी उसे वापस नहीं मिली। चलिए दोस्तों अब ये जो कहानी है, इस कहानी का जो मॉरल है हम वो भी देख लेते हैं। वाइजली सेट मतलब कि बुद्धिमानी से कहा गया है। ट्रुथफुलनेस, ट्रुथफुलनेस का मतलब होता है सत्यता, सत्यता ब्रिंग्स इट्स ऑन रिवॉर्ड, मतलब जो सच्चाई है, जो सत्य, जो सत्यता है, ब्रिंग इट्स ऑन रिवॉर्ड, वो अपने खुद के प्रतिफल लेकर आती है। तो दोस्तों ये एक आज की एक छोटी सी कहानी है और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो कहानी है सिर्फ एक छोटी सी कहानी नहीं है, इसका एक जो संदेश है या हम कह सकते हैं जो इसका जो मॉरल है कहानी का वो बहुत ही अच्छा है। जैसा यहाँ पर देखा हमने इस कहानी के अंदर कि जो ईमानदार व्यक्ति था उसको उसका रिवॉर्ड मिला, लेकिन जो बेईमान व्यक्ति था उसे अपनी लकड़ी की जो कुल्हाड़ी थी वो भी गंवानी पड़ी। दोस्तों ये सिर्फ एक कहानी नहीं है, इसके अंदर हमें एक, एक अच्छी शिक्षा भी मिलती है कि जो ईमानदारी है वो हमारे जीवन को और बेहतर बनाती है, लेकिन जो बेईमानी है जिससे हमें नुकसान होता है।
तो ये आज की कहानी थी और यदि आपको आज की कहानी अच्छी लगी और मेरा पढ़ाने का प्रयास भी आपको अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों यदि आपका कोई भी सुझाव हो तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.